गाइस आज की वीडियो में मैं आपको पोस्ट पे एप्लीकेशंस की मदद से क्रेडिट लिमिट को लेके दिखाऊंगा। यानी कि गाइस जो पोस्ट पे एप्लीकेशन है वो हमें यहाँ पर जो है गाइस loan प्रोवाइड करती है, लेकिन गाइस क्रेडिट लिमिट के बेसिस पर, यानी कि क्रेडिट लिमिट प्रोवाइड करती है उसे हम loan भी कह सकते हैं। तो उस एप्लीकेशन की मदद से अगर आप loan लेना चाहते हैं या गाइस कहे तो क्रेडिट लिमिट आपको वो प्रोवाइड करता है, तो इस वीडियो में मैं आपको पोस्ट पे एप्लीकेशंस में क्रेडिट लिमिट को लेके दिखाऊंगा और उसमें आपको क्या प्रोसेस करनी है, क्या अप्लाई प्रोसेस है, वो पूरी डिटेल्स बताऊंगा। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना होगा। चलिए गाइस इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको पोस्ट पे एप्लीकेशंस को गाइस इंस्टॉल करना होगा, तो उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसको आप प्ले स्टोर पर काफ़ी आसान तरीके से डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आपको बस सर्च वाले ऑप्शन में पोस्ट पे लिखकर सर्च करना है। जो नीचे वाली एप्लीकेशंस आपके सामने आएगी जो कि कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगी। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा postpe shop now pay later, यानी कि गाइस पे लेटर एप्लीकेशन से आप यहाँ पर आज स्पेंड करोगे तो आपको नेक्स्ट मंथ की फर्स्ट तारीख को आपको इसे रीपेमेंट करना होगा। मतलब गाइस पे लेटर एप्लीकेशन से इसकी मदद से हम यहाँ पर जो है क्रेडिट लिमिट को लेके दिखाएंगे, यानी कि गाइस अप्लाई प्रोसेस को देखेंगे। तो सबसे पहले इस एप्लीकेशन के बारे में पहले कुछ डिटेल्स देखेंगे, उसके बाद में यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप इस एप्लीकेशन में अकाउंट को क्रिएट करेंगे और देखेंगे कि हमें कितनी क्रेडिट लिमिट मिलती है। यहाँ पर मैं नीचे स्क्रॉल डाउन करके आपको दिखाता हूँ गाइस, फोर पॉइंट की इसकी रेटिंग है, एक लाख चौहत्तर हज़ार से ज़्यादा लोग इसमें रिव्यूज़ दे चुके हैं और अगर इसके डाउनलोड्स की बात की जाए तो पाँच मिलियन से ज़्यादा लोग इसे डाउनलोड कर चुके हैं। अगर आप नीचे स्क्रॉल डाउन करके देखोगे तो काफ़ी सारे पॉजिटिव रिव्यू इसमें आपको देखने को मिलेंगे, नेगेटिव भी दिए हुए हैं लेकिन काफ़ी कम है, पॉजिटिव की रिव्यू यहाँ पर ज़्यादा है। तो इसको आप देख लीजिए गाइस, यानी कि गाइस वर्क करता है, काफ़ी यूजर्स को ये जो है लिमिट प्रोवाइड करता है। तो आप भी इसमें ट्राई कर लीजिए, आपको भी डेफिनेटली लिमिट प्रोवाइड करेगा ही। अगर सिविल स्कोर बढ़िया रहे तो आपको काफ़ी ज़्यादा लिमिट प्रोवाइड कर सकते हैं और अगर कम भी है तो थोड़ी बहुत लिमिट आपको प्रोवाइड कर ही देंगे। अभी देखते हैं गाइस कि हमें कितने लिमिट प्रोवाइड करते हैं। अगर इस एप्लीकेशन में डाटा सेफ्टी को देखें, यानी कि गाइस ये एप्लीकेशन हमारे डाटा को शेयर करती है या फिर नहीं करती है। हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो गाइस ये एप्लीकेशन हमारे डाटा को शेयर करती है, लोकेशन शेयर करती है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन भी शेयर करती है और ये इतनी सारी डिटेल शेयर करती है, कॉन्टैक्ट वगैरह। अगर हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करें तो काफ़ी सारा डाटा कलेक्ट भी करती है, यानी कि गाइस डाटा शेयर भी करेगी और डाटा कलेक्ट भी करेगी, जो आप यहाँ पर इजीली देख पाओगे कि इतना डाटा ये कलेक्ट भी करेगी और शेयर भी करेगी। यहाँ पर ये डिटेल्स हो गई। अभी इस एप्लीकेशन में अबाउट this app पर चलेंगे और इस एप्लीकेशन के बारे में कुछ डिटेल्स यहाँ पर देखेंगे। ये application buy now pay later है, आप यहाँ से ऑनलाइन शॉपिंग भी कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो postpe is the only shopping and payment platform you need that lets you now shop now and pay next month. आप अभी शॉपिंग कीजिए और इसकी पेमेंट आपको नेक्स्ट मंथ पे करनी है, ऐसा इन्होंने यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है। थर्टी डेज तक आप यहाँ पर इसकी क्रेडिट लिमिट को यूज़ कर सकते हो। हर फर्स्ट मंथ की फर्स्ट तारीख को आपको यहाँ पर ये जो है इसका बिल जनरेट होगा। यानी कि आपने मान लो इसकी एक तारीख को स्पेंड किया तो अगली एक तारीख को आपको यहाँ पर बिल आ जाएगा। टोटल बिल जितना भी आप स्पेंड करोगे उसके हिसाब से। अगर हम यहाँ पर नीचे स्क्रॉल डाउन करें तो यहाँ पर पोस्ट पे लोन्स के बारे में भी दिया हुआ है कि postpe loans allow users to transfer money to your bank account at low interest rate for EMI. Minimum tenure जो रहेगा वो तीन मंथ का रहेगा और मैक्सिमम टेन्योर जो रहेगा वो पंद्रह मंथ के लिए रहेगा। यहाँ पर आप कैशबैक भी पा सकते हो और यहाँ पर आपको एक क्रेडिट लिमिट भी प्रोवाइड करेगा, यानी कि क्रेडिट कार्ड जैसा कुछ, तो वो भी आप देख लीजिए। इसे यूज़ कैसे करना है वो यहाँ पर बता रखा है। हम यहाँ पर नीचे देखेंगे तो आपको सबसे पहले ऐप को डाउनलोड करना है, उसके बाद में आपको अपने मोबाइल नंबर से साइन अप करना है, केवाईसी को कंप्लीट करना है और आपको स्टार्ट ट्रांजेक्टिंग विद पोस्ट पे आपको यहाँ पर ट्रांजेक्शन जो है स्टार्ट कर देना है। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो रीपे कैसे करना है, तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो मैंने जैसा बताया है कि bill generate on the first of every month, you can repay within five days of bill generation. मतलब फर्स्ट तारीख को बिल जनरेट होगा तो उसकी पाँच तारीख तक आपको बिल पेमेंट करना है, वरना हो सकता है कि लेट फीस आप पे लगाई जाए, ऐसा भी कुछ हो सकता है गाइस। यहाँ पर you can pay your bill using any UPI app और डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग से भी आप कर सकते हो। मतलब किसी भी यूपीआई ऐप से भी आप इसकी रीपेमेंट कर पाओगे और डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग से भी कर पाओगे। जो लोन की क्रेडिट लिमिट रहेगी वो आप यहाँ से देख लीजिए कि एक हज़ार से लेके यहाँ पर दस लाख तक का लोन अमाउंट आप यहाँ से ले सकते हो। Instant approval and no collateral for a tenure up to पंद्रह मंथ, ऐसा इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है। रीपेमेंट की टर्म्स आप यहाँ से देख लीजिए कि यहाँ पर तीन मंथ से पंद्रह मंथ के लिए रहेगा, ऐसा इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है। नीचे देखेंगे थोड़ा और एनुअल परसेंटेज रेट की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर अट्ठारह परसेंट से स्टार्ट है और सत्तर परसेंट ए पी आर तक चला जाएगा, ऐसा कुछ प्रोवाइड कर रखा है कि एग्जाम्पल प्रोवाइड कर रखा है। एक लाख का टेन्योर बारह मंथ का बनेगा, इंटरेस्ट रेट अट्ठारह परसेंट पर ईयर लगेगा और रिड्यूसिंग ऐसा कुछ प्रोवाइड कर रखा है। अगर नीचे देखेंगे तो प्रोसेसिंग फीस जो रहेगी वो ढाई परसेंट की रहेगी। रीपेमेंट अमाउंट जो रहेगा एक लाख का तो हमने लोन अमाउंट लिया है और जो रीपेमेंट रहेगा वो रहेगा एक लाख ग्यारह हज़ार एक सौ छियानवे, मतलब ग्यारह हज़ार एक सौ छियानवे रुपये का टोटल इंटरेस्ट हमें लगेगा। और जो प्रोसेसिंग फीस रहेगी इंक्लूडिंग जीएसटी करके तो वो ढाई हज़ार रहेगी, ऐसा इन्होंने प्रोवाइड कर रखा है। जो मंथली इंस्टॉलमेंट बनेगी वो नौ हज़ार दो सौ छियासठ पॉइंट बत्तीस पैसे बनेगी और जो प्रोसेसिंग फीस ये हो जाएगी और टोटल इंटरेस्ट तो टोटल करके तेरह हज़ार छः सौ पंचानवे रुपये हो जाएंगे। एक जो ए पी आर रहेगा वो चौबीस पॉइंट आठ परसेंट रहेगा। कुछ यहाँ पर प्रोवाइड कर रखे हैं example of bill to E M I converting, कुछ ऐसा यहाँ पर प्रोवाइड कर रखा है, इसको आप देख लीजिए। परमिशंस लेगा, N B F C partners यहाँ पर शो कर रखे हैं और कॉन्टैक्ट के लिए वेबसाइट भी दे रखी है और ईमेल एड्रेस भी प्रोवाइड कर रखा है, तो आप यहाँ से इनसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो आसानी से। इस एप्लीकेशन के बारे में सारी डिटेल्स बता दी है। अभी हम यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और इसमें गाइस यहाँ पर जो है इसकी प्रोसेस देखेंगे कि क्या प्रोसेस है। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो स्पेंड टुडे और पे नेक्स्ट मंथ, मतलब हम आज स्पेंड करेंगे और नेक्स्ट मंथ पेमेंट करेंगे, ऐसा मैंने आपको पहले ही बता दिया है। Shop anywhere.
इन स्टोर्स और ऑनलाइन आप कहीं पर भी शॉपिंग कर सकते हो। ईजी इंस्टॉलमेंट बन जाएगी आपकी। यहाँ पर ऐसा प्रोवाइड कर रखा है तो नीचे आपको गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। कुछ परमिशंस लेगा तो सारी परमिशंस को टिक मार्क पर क्लिक करना है और एक्सेप्ट पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर कुछ परमिशंस को आपको यहाँ पर भी अलाउ करना होगा तो इन परमिशंस को अलाउ कीजिए। कॉन्टैक्ट वगैरह की सारी परमिशंस लेगा। उसके बाद में यहाँ पर आपको क्या करना है गाइस कि आपको यहाँ पर अपने मोबाइल नंबर फिलअप करने हैं। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको एंटर करना है। उसके बाद में यहाँ पर आपसे आपके पैन कार्ड के नंबर पूछे जाएंगे तो यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड के नंबर फिलअप करने हैं गाइस। उसके बाद में नीचे आपको कंटिन्यू वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर। उसके बाद में आपको कंटिन्यू करना है। पहले यहाँ पर आपको पैन कार्ड के नंबर फिलअप करने हैं। पैन कार्ड के नंबर फिलअप करने के बाद में गाइस अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर उन्होंने प्रोवाइड कर रखा है कि to protect your identify identify कुछ इस तरह से we need to verify your Aadhaar number. हमें यहाँ पर अपने आधार कार्ड से वेरीफाई करना होगा गाइस इस अकाउंट को। तो यहाँ पर आपको नीचे इंटर आधार नंबर वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। आपके सामने लोडिंग लिया जाएगा और वहाँ पर आपको डिजी लॉकर से या आपके आधार नंबर पर ओटीपी फिलअप वाला ऑप्शन आ सकता है, तो उससे आपको वेरीफाई करना है। फिलहाल मैं यहाँ पर देखता हूँ गाइस मेरे इसमें लोडिंग लिया जा रहा है, थोड़ा इंटरनेट स्लो है उसकी वजह से थोड़ा ज़्यादा यहाँ पर स्लो में चल रहा है मोबाइल। उसके बाद में गाइस अगर आप यहाँ पर देखोगे तो इंटर आधार नंबर करके ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आपको अपने आधार नंबर एंटर करने हैं और यहाँ पर कैप्चर कोड फिलअप करना है जो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। उसके बाद में नेक्स्ट पर क्लिक करना है। आपके आधार नंबर से जो भी मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उसके मोबाइल नंबर पर यहाँ पर ओटीपी आएगा। और गाइस अगर आपका डिजी लॉकर बन रहा है तो वहाँ पर आपके डिजी लॉकर से वेरीफाई किया जाएगा। यहाँ पर मैं फिलहाल मेरा आधार नंबर एंटर करता हूँ और ये कैप्चर कोड एंटर करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके देखता हूँ और आपको आगे की प्रोसेस बताता हूँ। गाइस यहाँ पर उसके बाद में आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को आपको एंटर करना है। गाइस यहाँ पर ओटीपी आने ही वाला है। जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर लिंक्ड होगा उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। उसके बाद में आपको नीचे कंटिन्यू करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा यहाँ पर, तो इस कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
गाइस यहाँ से मेरी एप्लीकेशंस आगे नहीं बढ़ पा रही है, मेरे आधार कार्ड में ओटीपी नहीं आ रहे हैं, तो इस कारण से मैं आपको आगे की प्रोसेस नहीं बता पाऊँगा। लेकिन आगे गाइस आपको ज़्यादातर प्रोसेस नहीं होगी, बस आपको बैंक अकाउंट ऐड करना होगा, आधार में ओटीपी वगैरह फिलअप होगा और आपका अकाउंट ईजिली क्रिएट हो जाएगा। जिस भी लिमिट के लिए आप एलिजिबल होंगे वो लिमिट आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी और आप उसको ईजिली जो है विड्रॉल भी कर पाओगे या किसी को क्यूआर कोड पर ट्रांजेक्शन भी कर पाओगे।